हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Inequality और Social Stratification के बारे में। हम जब भी sociology स्टडी करते हैं तो हमारा मेन पर्पस होता है कि सोसाइटी को जानना। सोसाइटी को हम अच्छी तरीके से भी जान सकते हैं और उसमें क्या-क्या बुराई है उसमें भी हम सोसाइटी को समझ सकते हैं। इसलिए हमें ये Inequality और Social Stratification को जानना बहुत ज़रूरी है अगर हमें सोसाइटी को जानना है। आज का टॉपिक ही है हमारा Inequality और Social Stratification. इसमें हम Inequality के जो अलग-अलग टाइप्स है और जो मे हमारा मेजर थिंकर्स है उनका क्या कहना है social inequality के बारे में, ये सारे चीज़ें देखेंगे। फिर देखेंगे Social Stratification और उसका कुछ मेजर थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव जैसे फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव, मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव और वेबेरियन पर्सपेक्टिव। और ये जो Inequality और Social Stratification है इससे हम किस तरीके से उभर कर आ सकते हैं, जो हमारा कॉन्सेप्ट है मेरिटि-, Meritocracy का, इस कॉन्सेप्ट को भी हम डिटेल में देखेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना। और इस चैनल पे आपको बहुत सारे प्लेलिस्ट मिलेंगे जहां पर आप लोग प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हो, आपको बहुत हेल्प मिलेगा। अगर क्लास में कोई अच्छा चीज़ हो या फिर बुरी चीज़ हो, आप लोगों को अगर किसी तरीके का वीडियो की ज़रूरत है, क्लासेस की ज़रूरत है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स पे मुझको ज़रूर लिखना, मैं कोशिश करूंगा कोई आपको वो सारे चीज़ें प्रोवाइड किया जाए। तो चलिए आज का क्लास हम शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Inequality एग्जैक्टली होता क्या है। Inequality refers to imbalance in quality, size, degree, value और स्टेटस। Inequality के बारे में हम सभी हर जगह पर देखते हैं और हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी हम Inequality को देख सकते हैं। Inequality एक ऐसा इम्बैलेंस है किसी भी चीज़ की क्वालिटी, साइज, डिग्री, वैल्यू या फिर स्टेटस में। Inequality का जो रूट है वो हम हमारा जो सोसाइटी का फॉर्मुलेशन है उसमें ही हम Inequality देख सकते हैं, क्योंकि हम हर चीज़ में एक दूसरे के साथ डिफरेंशिएट करते हैं और एक दूसरे चीज़ के साथ तुलना कर सकते हैं। अगर मेरे पास कोई छोटा मोबाइल हो और किसी के पास अगर आईफोन हो तो हम उसमें भी देख सकते हैं कि किसके पास ज़्यादा चीज़ें हैं और किसके पास कम पैसे वाला मोबाइल है, यानी कि यहाँ पर भी हम Inequality का कॉन्सेप्ट देख सकते हैं। सेम तरीके से हम स्ट्रेटिफिकेशन भी देख सकते हैं हमारे सोसाइटी में। जब भी हम Inequality की बात करते हैं तो हम मेनली कास्ट, क्लास, जेंडर और पावर के हिसाब से ही चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा भी हम अपनी दुनिया में बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे हैं जिससे हम Inequality देख सकते हैं। हर जगह पर हम सोसाइटी में Inequality देखते हैं और हमारा मेन पर्पस ही होता है ये इनइक्वलिटीज़ को दूर करना, ताकि हर किसी को इक्वल राइट्स मिल सके।
पहले हम देखते हैं कि जो इनइक्वालिटीज़ का मेन टाइप है, एक होता है हमारा नेचुरल Inequality और दूसरा होता है social inequality. Natural inequality क्या है? नेचुरल Inequality है हमारा नेचुरल या फिर फिजिकल Inequality जो हम बाय बर्थ लेकर आते हैं। जैसे हमारा एज, अगर हम कितने एज के हुए हैं, हम किस तरीके का काम कर सकते हैं, उसका उसके बाद हमारा हेल्थ कंडीशन, हमारा बाय बर्थ कोई डिसेबिलिटीज़ है कि नहीं है, या फिर हमारा जो स्ट्रक्चर है वो किस तरीके से बॉडीली स्ट्रक्चर है, हम मेल है कि फीमेल है, ये सारे चीज़ें भी हमें मैटर करता है। नेचुरल Inequality यानी कि ये सारे चीज़ों में जो हमें जन्म से मिलती है, हमारा मेंटल एबिलिटी, ये सारे चीज़ें हमारा नेचुरल Inequality होता है। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के द्वारा समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर कोई बच्चा नॉर्मल पैदा हुआ है और वो सारे काम कर सकता है, लेकिन एक बच्चा अगर उसका जो आंखें है वो अगर नहीं रही तो वो कैसा होगा? इन दोनों के बीच में जो फर्क है उसको कहा जाएगा नेचुरल Inequality, यानी कि नेचर ने हमको इस तरीके से बनाया है। अब देखते हैं social inequality. Social inequality हमारे सोसाइटी में हर जगह पर होता है। हम जब भी अनइक्वल अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं, अनइक्वल रिवॉर्ड्स की बात करते हैं, यहाँ पर हम सोशल पोजीशन के हिसाब से या फिर सोशल स्टेटस के हिसाब से किसी एक ग्रुप को प्रेफरेंस देते हैं, जिसके वजह से उसके पास ज़्यादा चीज़ें होती है, उसके पास ज़्यादा रिवॉर्ड्स और अपॉर्चुनिटीज़ का चांसेस होता है। इसको ही कहा जाता है social inequality. अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाऊं कि जो भी हमारा इंडिया का मेनली कास्ट सिस्टम है, कास्ट सिस्टम में हम देखते हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। यहाँ पर जो ब्राह्मण्स होते हैं उनको मेनली स्टडी का राइट्स था पहले, वो लोग ही सिर्फ हमारे लिए पूजाएं कर सकते हैं, वो लोग ही सिर्फ भगवान के पूजते पूज सकते हैं, यानी कि वो काम उनको पहले से ही दिया गया है। ये क्रिएट किया गया है हमारे सोसाइटी के द्वारा कि जो भी पूजा पाठ है वो ब्राह्मण्स करेंगे और बाकी कोई नहीं कर सकता है। ये होता है हमारा social inequality, यानी कि सोसाइटी के द्वारा तैयार किया गया Inequality. अब जब हम नेचुरल और social inequality की बात करते हैं, नेचर हम पर कुछ हद तक हमारा Inequality का कारण है, लेकिन ज़्यादातर जो हमारा Inequality है वो हम सोशल inequality ही देखते हैं। Inequality हमें जो डिफरेंसेस है वो Inequality तभी बनता है जब हम खुद उसको मार्क करें, हम खुद उसको सिलेक्ट करें।
तभी वो Inequality बनता है। अगर हम कभी भी उसको जज नहीं करेंगे तो वो कभी भी Inequality नहीं बनता है। जैसे कोई इंसान का आँख नहीं है, वो देख नहीं सकता, और देखने के देखने के अगर वो देख नहीं सकता तो बहुत सारे काम नहीं कर सकता। इस चीज़ को जब हम इवालुएट करेंगे कि अरे वो तो अंधा है, वो ये सारे काम नहीं कर सकता, वो पढ़ाई नहीं कर सकता, ये सारे चीज़ें जब हम मार्क करेंगे तो उसको कहा जाएगा सोशल Inequality, तभी वो Inequality बनेगा। अगर हम उसको मार्क नहीं करेंगे, उसको इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, तब वो Inequality नहीं बनता। सोशल Inequality हम सोसाइटी में डिवीजन ऑफ लेबर में ज़्यादातर देखते हैं। जैसे हमारे कास्ट सिस्टम में भी डिवीजन ऑफ लेबर है और इसके बाद अलावा भी हमारा जो क्लास सिस्टम है उसमें भी हम डिवीजन ऑफ लेबर देखते हैं। डिवीजन ऑफ लेबर में भी सोशल Inequality होता है, कोई एक ग्रुप को एक्स्ट्रा प्रेफरेंस दिया जाता है कोई ना कोई काम के लिए। अब हमारा रोसो ने दो तरीके का Inequality की बात की है। पहला जो है वो है नेचुरल या फिर फिजिकल Inequality, जो हमें बाय बर्थ मिलता है, और दूसरा है मॉरल और पॉलिटिकल Inequality. यहाँ पर कुछ लोगों को अथॉरिटी दिया जाता है, कुछ लोगों को प्रिविलेजेस दिए जाते हैं, यानी कि उनके पास कुछ पावर या फिर ऑनर होता है जो उनको पॉलिटिकली मिलता है। इसको ही कहा जाता है पॉलिटिकल Inequality, यानी कि पॉलिटिक्स के द्वारा या फिर लोगों को सोचने के द्वारा मॉरली किसी भी लोग को ज़्यादा पावर दिया जाता है और उनको ऑनर दिया जाता है ताकि वो लोग कोई स्पेशल काम कर सके। अब देखते हैं टोक्योविल्ली ने किस तरीके का Inequality का कॉन्सेप्ट बताया है। उन्होंने कहा है कि जो नेचुरल Inequality है ये तो हमारे सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है, इसको हम कुछ नहीं कर सकते, इससे हमें हम बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन उन्होंने कहा था कि हमारा जो Inequality है हम दो तरीके के सोसाइटी में मेनली इसको बांट सकते हैं। एक होता है एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी और दूसरा होता है डेमोक्रेटिक सोसाइटी। एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी ऐसा सोसाइटी होता है जहां पर हायरार्की के बेसिस पे चीज़ों को डिवीजन किया जाता है, जैसे हमारा कास्ट सिस्टम या फिर एस्टेट सिस्टम। कास्ट सिस्टम को कहा जाता है मेनली एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी, जहां पर चीज़ों को Social stratification या फिर हायरार्की के बेसिस पे लोगों में डिवाइड किया जाता है। और दूसरा होता है हमारा डेमोक्रेटिक सोसाइटी। ये एक ऐसा सोसाइटी होता है जहां पर लोगों का मोबिलाइजेशन मोबिलाइजेशन पॉसिबल है, यानी कि कोई एक क्लास से दूसरी क्लास में जा सकता है, वो अपने काम के द्वारा, अपने स्किल्स के द्वारा एक पोजीशन के एक क्लास से दूसरे क्लास में जा सकता है। लेकिन जो एरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी होता है वहाँ पर सोशल मोबिलाइजेशन का कोई चांस होता ही नहीं है। वहाँ पर जो जन्म से जिस पोजीशन पे रहते हैं, जिस कास्ट से बिलोंग करते हैं, वहाँ पर ही उनको रहना पड़ता है। लेकिन डेमोक्रेटिक सोसाइटी में ये मोबिलाइजेशन का चांसेस होते हैं कि एक इंसान एक क्लास से दूसरे क्लास में जा सकता है।
अब देखते हैं हमारा Social Stratification क्या होता है। Social stratification refers to the division of people into different categories, यानी कि Social Stratification एक ऐसा डिवीजन ऑफ पीपल है जहां पर हम लोगों को कैटेगरी वाइज डिवाइड करते हैं। ये सिर्फ हम कास्ट में नहीं देखते हैं, यहाँ पर हम लोगों को वेल्थ के बेसिस पे, यानी कि किसके पास कितना पैसा है या फिर ज़मीन जायदाद है, इसके बेसिस पे भी हम कैटेगराइज कर सकते हैं। उनके इनकम के बेसिस पे, लोग कौन से रेस से बिलोंग कर रहे हैं, उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बेसिस पे भी कर सकते हैं, वो कौन से जेंडर से बिलोंग करते हैं, वो क्या मैन है, वोमेन है या फिर थर्ड जेंडर है, उसके बेसिस पे भी किया जाता जा सकता है। उसके अलावा ऑक्यूपेशन, सोशल स्टेटस, उनका पावर, ये सारे चीज़ों के बेसिस पे भी हम Social Stratification कर सकते हैं, कोई ना कोई कैटेगरी तैयार कर सकते हैं। इसको ही कहा जाता है मेनली Social Stratification, यानी कि सोसाइटी में स्ट्रेटिफिकेशन क्रिएट करना किसी ना किसी कैटेगरी को नज़र में रखते हुए। अब देखते हैं जो मेजर थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव्स है Social Stratification के लेके। Social Stratification को लेके बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स हैं, लेकिन हम मेनली तीन तरीके का पर्सपेक्टिव को स्टडी करते हैं। एक है हमारा फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव, दूसरा मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव और तीसरा है वेबेरियन पर्सपेक्टिव। फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव क्या है, हम पहले भी क्लासेस में कर चुके हैं कि फंक्शनलिज्म ऐसा स्कूल ऑफ थॉट है जहां पर सारे चीज़ों का फंक्शन को इंपॉर्टेंस दिया जाता है। कोई भी चीज़ हो उसका कुछ ना कुछ फंक्शन होगा। अगर हमारा सोसाइटी में क्राइम हो रहा है या फिर सुसाइड हो रहा है, इसका भी कुछ ना कुछ फंक्शन है। इसी तरीके से Social Stratification का भी कुछ ना कुछ फंक्शन है। वो लोग कहते हैं कि अगर हमारी सोसाइटी में सोशल ऑर्डर और स्टेबिलिटी बजाय रखनी है तो Social Stratification ज़रूरी है। इसके द्वारा ही हम सोसाइटी में ऑर्डर और स्टेबिलिटी बजाय रखते हैं। फिर आता है हमारा मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव। मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव हम मेनली कार्ल मार्क्स से जोड़ते हैं। कार्ल मार्क्स एक कॉन्फ्लिक्ट थ्योरिस्ट है, यानी कि उन्होंने सारे चीज़ों के कॉन्फ्लिक्ट के द्वारा समझाने की कोशिश की थी कि एक चीज़ और दूसरे चीज़ में जो भी कॉन्फ्लिक्ट होता है उसके हिसाब से उन्होंने चीज़ों को समझाया है। उन्होंने मेनली वर्किंग क्लास और जो कैपिटलिस्ट क्लास है उनके बीच में जो डिफरेंसेस है इसके द्वारा अपने थ्योरीज तैयार की है। उन्होंने कहा था कि हमारा जो सोसाइटी है वहाँ पर जो स्ट्रेटिफिकेशन है ये मेनली हमारा प्रोडक्शन प्रोसेस से द्वारा ही हम पाते हैं। प्रोडक्शन प्रोसेस यानी कि किसके पास ज़्यादा पैसा है, प्रोडक्शन का जो मीन्स है यानी कि फैक्ट्रीज कौन ओन कर रहा है, और दूसरा होता है वो इंसान जो उस फैक्ट्रीज में काम कर रहा है। <clears throat> यानी कि पहला जो ग्रुप है, जो स्ट्रेटिफिकेशन का पहला स्ट्रेटा है वो होता है रूलिंग क्लास जो रूल कर रहा है, और दूसरा होता है वर्किंग क्लास।
अब देखते हैं हमारा वेबेरियन पर्सपेक्टिव। मैक्स वेबर ने कहा था कि हमारा जो क्लास सिचुएशन है ये मेनली हमारा मार्केट सिचुएशन के हिसाब से होता है। हमारा मार्केट सिचुएशन के हिसाब से हम क्लास तैयार कर सकते हैं। हमारा अलग-अलग तरीके का क्लास होता है हमारे सोसाइटी में। उन्होंने कहा था कि मेनली चार तरीके का क्लास होता है और वो जो क्लासेस है वो मार्केट सिचुएशन के हिसाब से तैयार होता है। जिस ग्रुप का मार्केट सिचुएशन एक जैसा है वो एक क्लास फॉर्म करता है और यही क्लास सिचुएशन हमारे लाइफ चांसेस के सिमिलर है। यानी कि हमारा क्लास सिचुएशन ही हमें समझाया गया, हम हमें समझाएगा कि हमारा लाइफ चांसेस क्या है, हम कौन सी चीज़ों को कर सकते हैं, हमारे घर में कौन से एमिनिटीज़ होंगे, हम किस तरीके से हमारे पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये सारे चीज़ें वेबेरियन पर्सपेक्टिव में कहा गया है। अब देखते हैं डिसफंक्शन ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में, यानी कि हमारा जो Social stratification है इसमें किस तरीके का डीमेरिट्स है। हम जब भी Social stratification का बात करते हैं, यानी कि हम सोसाइटी को बहुत सारे कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, इस वजह से ऐसा होता है कि बहुत बार टैलेंटेड पर्सन, जो भी स्किलफुल पर्सन है, वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं पाता, जिसके वजह से वो मेन स्ट्रीम सोसाइटी से बाहर चला जाता है और उसका जो स्किल है वो हमारे काम नहीं आता। और हम देख सकते हैं कि जो अब भी हम Social stratification की बात करते हैं, वहाँ पर कुछ लोग एलाइट पोजीशन पे होते हैं या फिर पावरफुल पोजीशन पे होते हैं और वो लोग अपना जो भी आइडियोलॉजी है वो बाकी लोगों के ऊपर थोप देते हैं। यानी कि जो नीचे के लोग होते हैं, लोअर क्लास के लोग होता है, वो वही काम करते हैं जो एलाइट्स चाहते हैं। ये मेनली हम देखते हैं हमारा एजुकेशन सेक्टर में। एजुकेशन में जो भी सिलेबस तैयार किया जाता है, करिकुलम तैयार किया जाता है, ये पॉलिटिकल पावर में जो होते हैं और जो भी एलाइट पर्सन्स है वो लोग तैयार करते हैं। वो लोग अपना आइडियोलॉजी डोमिनेंटली वो जो लोअर स्ट्राटा में लोग हैं उसके ऊपर इम्पोज कर देते हैं। वो ही डिसाइड करता है कि वो लोग किस तरीके का स्टडी लेंगे और वो जो नीचे के लोग हैं वो किस तरीके का स्किल गेन करेंगे। फिर होता है, हम जब भी Social stratification की बात करते हैं, इसके द्वारा हमारा जो सोशल इंटीग्रेशन है ये भी बहुत प्रॉब्लम में आ जाता है। हम सोसाइटी में इंटीग्रेटेड नहीं रह पाते क्योंकि Social stratification के द्वारा अलग-अलग ग्रुप्स तैयार हो जाते हैं, जिसके वजह से वो लोग अपने अलग ही दुनिया में रहते हैं और अलग तरीके से उनका जो कल्चर होता है वो बन जाता है। इस वजह से सोसाइटी में इंटीग्रेशन में का भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। लोग अलग-अलग क्लास के लोग एक साथ इकट्ठा नहीं हो पाते क्योंकि ये Social stratification उनमें रहता है। Social stratification के वजह से हमारा मोटिवेशन में भी बहुत फ़र्क पड़ता है। हमारा जो पॉपुलेशन होता है ये अनइक्वली उसको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता, क्योंकि Social stratification के वजह से किसी ग्रुप को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है और किसी ग्रुप को लो इंपॉर्टेंस दिया जाता है। इसके वजह से उनमें अलग तरीके का मोटिवेशन बना रहता है और वो लोग हर चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते। अब देखते हैं ये जो Inequality और Social stratification है, इससे हम किस तरीके से उभर कर आ सकते हैं। इसके उभर के आने का एक थ्योरी है Meritocracy, यानी कि Meritocracy एक ऐसा सोशल सिस्टम है जहां पर जो सबसे एबल पर्सन होगा, यानी कि जिसके पास ज़्यादा नॉलेज होगा या फिर ज़्यादा स्किल होगा, उसको ही सोसाइटी में ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाएगा, उसको ही अच्छा सोशल स्टेटस मिलेगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमारा जो भी काम होंगे, जो भी लोग किसी एक पोजीशन पे अपॉइंट होंगे, वो अपने मेरिट के बेसिस पे होंगे। इसको ही कहा जाता है Meritocracy. अब Meritocracy का जो कॉन्सेप्ट है ये मेनली माइकल योंग ने दिया है। वो कहते हैं कि ब्रिटिश सोसाइटी में एक ऐसा दौर आएगा जहां पर लोग इक्वल अपॉर्चुनिटीज पाएंगे और हर कोई अपने टैलेंट के बेसिस पे ही अपना पोजीशन डिसाइड कर पाएगा। लेकिन ये जो Meritocracy है इसका भी क्रिटिसिज्म है, इसका भी प्रॉब्लम्स है कुछ। माइकल यंग ने कहा है कि ये जो Meritocracy है ये कॉम्प्लीटली डिसफंक्शनल है सोसाइटी में, यानी कि अगर कॉम्प्लीटली Meritocracy किसी जगह पर एस्टेब्लिश हो गया तो बहुत सारे डिसफंक्शन हो सकते हैं। उन्होंने कहा था कि Meritocracy के वजह से जो भी मेरिट है, मेरिटेड पर्सन है, वो उस पोजीशन पे तो पहुंच जाएगा, लेकिन उसके वजह से वो बाकी जो लोग उस पोजीशन पे नहीं पहुंच पाए उसको बहुत ही इंफीरियर नज़र से देखेगा, क्योंकि उसके पास नॉलेज है, उसके पास स्किल है और बाकी लोगों के पास स्किल्स नहीं है। इसके वजह से एक बहुत ही डिस्पेरिटी का सिचुएशन बन जाएगा। यहाँ पर जो भी लोग अच्छे पोजीशन पे पहुंचेंगे वो खुद को सुपीरियर समझेंगे बाकी के मुकाबले। इस वजह से उसमें एक सेल्फ एरोगेंस आ जाएगा। इसके वजह से हमारे सोसाइटी में बहुत सारे और प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं। आशा करता हूँ आज का जो ये क्लास Social stratification और Inequality पर था ये आप लोगों को अच्छा लगा है। अगर क्लास अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि यहाँ पर आपको कोई दिक्कत हुई है क्या या नहीं हुई है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है आप लोग कमेंट बॉक्स पे लिखोगे। अगर आप लोग वहाँ पर लिखोगे कि आपको कोई क्लास ज़रूरत है कि नहीं है तो मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा और कोशिश करूँगा कि आप लोगों को सारे चीज़ें प्रोवाइड कर दूँ। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।